Hi, good morning guys. Welcome to Pandu English Academy. I am Bhagirath Godara with new video. आज हम वैदिक सभ्यता, जो हमारे इतिहास की प्रश्नोत्तरी का जो क्रम चल रहा है, उसमें वैदिक सभ्यता का सेकंड वीडियो पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने एक वैदिक सभ्यता का वीडियो की स्टडी कर ली है और इससे वैदिक सभ्यता से पूर्व हमने सिंधु सभ्यता, जो सिंधु घाटी सभ्यता जिसे हड़प्पाकालीन सभ्यता भी कहा जाता है, उसके भी कम से कम पाँच छह वीडियो की स्टडी कर ली है। मैं आपको जानकारी के तौर पर बता दूं कि मेरे इस चैनल पर संपूर्ण इतिहास, कंप्लीट हिस्ट्री की इसी तरह की प्रश्नोत्तरी आपको मिलेगी, जैसे कि सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता, ऋग्वैदिक काल, मौर्य काल, गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल, चालुक्य, चाणक्य, चालुक्य राष्ट्रवंश जो वंश जो था, राष्ट्र राष्ट्रकुल वंश जो था, पल्लव, चोल, पांड्या, वर्धन वंश, इन सब की डिटेल्ड स्टडी आपको आधुनिक इतिहास तक, वर्तमान तक की क्वेश्चन की सीरीज आपको मिलेगी। इसके अलावा हिस्ट्री के अलावा भी geography, political science, psycho, English, इनके भी क्वेश्चनों की आपको सीरीज मिलेगी। आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन, जैसे कि राजस्थान के कोई एग्जाम हो सकते हैं, अदर स्टेट के कॉमन एग्जाम्स हो सकते हैं, जैसे कहता हूँ फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और Patwari, Gram Sewak, इनकी क्वेश्चन जो होती हैं आए हुए क्वेश्चनों को मैंने लिया ताकि आपको ये अनुमान लग सके कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और हमें अपनी तैयारी के स्तर को कैसे बनाए रखना है। सो यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। जो मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, उनसे निवेदन है कि सबसे पहले आप बेल आइकन को हिट करें। जो गाइज अभी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे निवेदन है कि बेल आइकन को हिट कर ले और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। आज के पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आर्यों का मूल निवास था, मूलतः आर्य कहाँ के थे? भारत से, उत्तरी ध्रुव के, दक्षिण ध्रुव से या यूरोप से, कहाँ से आए होंगे? सो आर्यों को उत्तरी ध्रुव का निवासी बताया गया है। किसने बताया ऐसा? बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों का निवास उत्तरी ध्रुव आर्कटिक प्रदेश माना है। कहाँ माना है? आर्कटिक प्रदेश माना। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक काल में इंद्र को क्या कहा गया? ध्यान से पढ़िए, ऋग्वैदिक काल में पूछा गया है। वो इंद्र जो था वो ऋग्वैदिक काल का प्रमुख देवता था। वो उत्तर ऋग्वैदिक काल का जो प्रमुख देवता था वो प्रजापति था। दोनों में अंतर किए क्वेश्चन आ सकता है। वैदिक साहित्य में सर्वोच्च देवता कौन सा था? तो प्रजापति इंद्र में से एक ही नाम आएगा, दोनों के नहीं आएंगे, क्योंकि वैदिक साहित्य में दोनों ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल दोनों काल आ जाते हैं। सिर्फ ऋग्वैदिक का पूछा है तो सिर्फ वैदिक साहित्य का प्रारंभिक पाठ जो ऋग्वेद के नाम से जाना गया उसके बारे में पूछा। तो इंद्र को क्या कहा जाता था? कुलप, पुरंदर, पूरब या कोई नहीं? तो उनको पुरंदर, इंद्र को पुरंदर के नाम से जाना जाता था।
इंद्र को वर्षा का देवता कहा गया, ये सर्वाधिक पूजे जाते थे। मतलब ऋग्वैदिक काल में इंद्र को सबसे अधिक पूजा जाता था। आगे बढ़ते हैं। दयानंद सरस्वती के, दयानंद स्वामी के अनुसार आर्यों का मूल निवास था। पहले हमने तिलक के अनुसार पढ़ा, आर्यों दयानंद स्वामी के अनुसार या सरस्वती के अनुसार तिब्बत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी भारत। तो क्या होगा? तिब्बत इनका मूल निवास था। दयानंद सरस्वती ने आर्यों का मूल निवास तिब्बत माना है। मैक्स मुलर आर्यों का मूल निवास मध्य एशिया मानते हैं। ब्राइस्टाइन ने आर्यों का मूल निवास मध्य एशिया माना है। दोनों ने, मैक्स मुलर और ब्राइस्टाइन दोनों ने आर्यों का मूल निवास कहाँ माना है? मध्य एशिया माना है। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद की रचना कहाँ हुई? मध्य यूरोप में, सप्त सिंधु प्रदेश में, ऑस्ट्रेलिया में और अमेरिका में। तो सप्त सिंधु प्रदेश के अंदर ऋग्वेद की रचना हुई ऐसा माना जाता है। यदि आपको मेरे क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। देखते हैं हम ऋग्वेद स्तुतियों का संग्रह है। वेदों में सबसे पहले रचना ऋग्वेद की हुई है। आगे बढ़ते हैं हम। वेद, ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम देवता को समर्पित है? ऋग्वेद में दस मंडल है, हमने दो तीन मंडल की स्टडी कर ली, लेकिन कौन सा वेद जो है मंडल जो सोम देवता को समर्पित है? दसवां, नौवां, सातवां, तीसरा। सो नौवां जो मंडल जो है वो किसको समर्पित है? सोम देवता को समर्पित है। ऋग्वेद की प्रथम रचना अग्नि को समर्पित है। ऋग्वेद जो वेदों की विशेषता है कि वेदों का प्रारंभ हमेशा अग्नि के श्लोक से होता था। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक काल में प्रमुख पदाधिकारी कौन होता था? प्रमुख पदाधिकारी कौन था? राजा, पुरोहित, सेनापति या विश्व विश्वपति। तो पुरोहित जो था वो प्रमुख पदाधिकारी माना गया था। पढ़ते हैं, पुरोहित राजा के बाद प्रमुख पदाधिकारी था। इसे सैनिक अभियानों से मुक्त रखा गया था, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तीन चार पदाधिकारियों के नाम मैंने इन वीडियोज के अंदर मैं दूंगा, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो ऐसा आ सकता है, निम्न में से किस पदाधिकारी को सैन्य अभियान से मुक्त रखा गया, है ना, जैसे कुल्लप, पूरब, है ना, इस तरह से वाजपति या पुरोहित। तो पुरोहित को सैन्य अभियानों से मुक्त रखा जाता था, इसको आपको विशेष ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं हम। ऋग्वैदिक काल में झेलम नदी का क्या को क्या कहा जाता था? ऋग्वैदिक काल में जो भारत की जो नदियां हैं इनके थोड़े नाम अलग हुआ करते थे, इनके नाम अलग थे, इनको अलग नाम से पुकारा जाता था। तो झेलम नदी को क्या नाम दिया गया? चतुर्दी, सुपोमा, सुसोमा, वितस्ता, परुष्णी। तो क्या नाम दिया गया? वितस्ता नाम झेलम नदी को दिया गया था। तो सरस्वती या सतलुज या सतलज नदी को चतुर्दी नदी कहा जाता था। अस्किन या आस्किनी भी कहते हैं इसको, अस्किन कभी कभी इसका नाम आस्किनी भी आ सकता है। तो इसको चिनाब नदी को कहा जाता था।
सुसोमा सोहन नदी को कहा जाता था, विपाशा व्यास नदी को कहा जाता था, परुष्णी या पौरुषणी दो नाम हो सकते हैं, परुषणी या पौरुषणी रावी नदी को कहते थे, कुंभा काबुल को कहा जाता था, सादिंद्रा गंडक नदी को कहा जाता है। ये इनके नाम है और इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन्हें आप रट करके रखें, याद रखें, बार बार वीडियो को देखें। मेरे इस चैनल में इस तरह के जो क्वेश्चन है वो एक लेसन जो भी टॉपिक है उसका सारांश प्रेजेंट करता है। क्योंकि कमेंट जो है ना, जैसे एक क्वेश्चन पूछा सभी का मैंने यहाँ नाम दे दिया, इसी तरह से संपूर्ण history, geography, political science, psycho की आपकी सीरीज मिलेगी, जिसमें विशेष प्रकार की टिप्पणी आपको दी हुई मिलेगी जो उस विषय के बारे में आपको एक्स्ट्रा जानकारी प्रदान करती है। आगे बढ़ते हैं। आर्य किससे अपरिचित थे? गाय, बैल, हाथी, ऊंट। तो हाथी से अपरिचित थे। गाय जो थी ऋग्वैदिक काल में सबसे पूजनीय पशु माना गया, मतलब अच्छा पशु माना जाता था। आर्यों का सर्वाधिक प्रिय जो घोड़ा पशु था वो घोड़ा था, और जो देवता था वो इंद्र था। ये दो चीजें ध्यान रखें। हालांकि जो वैदिक सभ्यता, ये सिंधु सभ्यता के जो लोग जो है वो घोड़े से ज्यादा परिचित नहीं थे। घोड़ा घोड़ा उनके जीवन में सबसे लास्ट में आया था। लेकिन आर्यों का आर्यों का मतलब समझिए कि ऋग्वैदिक काल के लोगों घोड़े को बस सबसे ज्यादा अच्छा मानते थे। आगे बढ़ते हैं। किस वेद में सर्वप्रथम गोत्र शब्द का प्रयोग कुल के अर्थ में हुआ? कुल परिवार के अर्थ में गोत्र का। ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। सो अथर्ववेद में गोत्र शब्द का सबसे पहले प्रयोग कुल के अर्थ में हुआ, परिवार के अर्थ में हुआ। अथर्ववेद को ब्रह्मवेद या श्रेष्ठ वेद भी कहा जाता है क्योंकि इसके वाचन ब्रह्मा नामक पुरोहित ने किया था। इसका वाचन किसने किया? ब्रह्मा नामक पुरोहित ने किया था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अथर्ववेद को जादू टोनों या कर्म कांडों का वेद भी कहा जाता है। अथर्ववेद के अंदर ही ऋग्वैदिक काल में जो सभा और समिति थी उनको प्रजापति की दो पुत्रियां बताया गया है। ऋग्वेद की रचना सबसे लास्ट में हुई, ये नहीं, अथर्ववेद की रचना सबसे लास्ट में हुई, ऋग्वेद की रचना सबसे पहले हुई। इस तरह की विशेष जानकारी आपको रखनी चाहिए। निम्न में से कौन सा वेदों का अंग नहीं है? देखते हैं। पुराण, उपनिषद, उपरायण और संहिता। सो पुराण जो वेदों का अर्थ अंग नहीं है, है ना। सो जीविकोपार्जन के लिए वेद, वेद वेदांग पढ़ाने वाला अध्यापक उपाध्याय कहलाता है। उपाध्याय किसे कहते हैं? जो अपने जीवन यापन के लिए वेदों का अध्ययन करता था या वेदों का पाठ किया करता था या वेद, लोगों को वेदों से परिचय करवाया करता था, उसे उपाध्याय कहा जाता था। इसी तरह से अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। वीडियो को लाइक करें, थंब अप करें, अच्छे कमेंट करें। कौन सा वेद कर्म कांडों से विशेष रूप से संबंधित है? कर्म कांडों से, क्रियाकलापों से। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। सो यजुर्वेद जो कर्म कांडों से, कर्म कांडों से विशेष संबंधित हैं। यजुर्वेद में कर्म कांडों का का वेद कहा जाता है। राजसूय यज्ञ का जो उल्लेख जो है यजुर्वेद में मिलता है। कर्म कांड क्रियाकलाप, सामाजिक जो कर्म कांड हम करते हैं, जो सामाजिक रीति रिवाज जो हमारे अंदर हैं, जैसे यज्ञ का करवाना, विवाह में किस तरह से सात फेरे लिए जाते हैं, या दीपावली का त्योहार कैसे मनाया जाता है, या महिलाओं को और क्या क्या कार्य करने चाहिए, वो उसको कहते हैं यजुर्वेद। और जादू टोना जो कार्य है वो अथर्ववेद का है। दोनों अलग अलग है, इन दोनों से कंफ्यूज नहीं होना है। कर्म कांड जो है वो यजुर्वेद से संबंधित है और जादू टोना का है वो अथर्ववेद से संबंधित है। ये दोनों चीजें अलग अलग है, दोनों को अलग अलग रूप में पढ़ें। कर्म कांड यजुर्वेद है ना, कर्मकांड जो हम सामाजिक रीति रिवाज जो करते हैं वो, और जादू टोना जो है वो अथर्ववेद में मिलता है। आगे बढ़ते हैं, औषधि विषयक जानकारी किस वेद में मिलती है? यजुर्वेद में, ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में। तो अथर्ववेद में औषधि विषयक जानकारी मिलती है। अथर्ववेद को औषधि, जादू टोना, मंत्र तंत्र आदि विषय की जानकारी मिलती है, है ना। और जो यजुर्वेद जो है वो गद्य और पद्य दोनों में लिखा हुआ है। सामवेद जो संगीत है, संगीत से संबंधित जो वेद है वो सामवेद है। आगे बढ़ते हैं हम, ऋग्वैदिक काल में ऋत शब्द का क्या अर्थ था? भौतिक सुख, पशुपालन, ग्रामीण जीवन, नैतिक नियम। सो ऋत शब्द का अर्थ था नैतिक नियम। क्या था? नैतिक नियम। ऋग्वैदिक आर्य प्रकृति की पूजा करते थे। क्या करते थे? प्रकृति की पूजा करते थे। नैतिक नियम का प्रतिपादन देवता वरुण को माना जाता है। नैतिक नियम का नियामक जो देवता है उसको वरुण को माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, पूर्व वैदिक काल में राजा पर नियंत्रण रहता है। सभी सभा, सभा और समिति, वे राजा पर कैसे पूर्व वैदिक काल की बात की जा रही है। सभा, समिति या राजा निरंकुश होता था? नहीं, राजा पर सभा और समिति नाम की दो संस्थाएं नियंत्रण रखती थी। सभा और समिति के अध्यक्ष को ईशान कहा जाता था। इनके बारे में क्वेश्चन देख लीजिए। और सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां हैं, ऐसा अथर्व वेद में मिलता है, ऐसा अथर्व वेद में मिलता है। तो इनकी विशेष जानकारी है। सभा कुलीन लोगों का प्रतिनिधित्व कर सभा थी। जो कुलीन जो लोग थे, जो हाई प्रोफाइल लोग थे, वो सभा में बैठते थे और समिति सर्वसाधारण लोगों का प्रतिनिधि सभा हुआ करती थी। आगे बढ़ते हैं, किस वेद में सभा व समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया? वही क्वेश्चन आ गया है। देखते हैं, ऋग्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में या यजुर्वेद में। सो अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया। ये प्रजापति कौन है? प्रजापति उत्तर वैदिक काल के प्रमुख देवता माने गए, इसे वराह का देवता माना गया। उत्तर वैदिक काल में जो प्रमुख जो देवता था वो प्रजापति था, और ऋग्वेद का जो प्रमुख जो देवता था वो ऋग्वैदिक काल में जो प्रमुख जो देवता था वो इंद्र था। क्या था वो? इंद्र देवता था। देखते हैं अथर्ववेद में सभा को नरेष्ठा कहा गया। देखो सभा को क्या कहा गया? नरेष्ठा। ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। अथर्ववेद में सभा को क्या कहा गया है ना? राजा निरंकुश नहीं होते थे, सभा व समिति राजा पर नियंत्रण करती थी। आगे बढ़ते हैं हम। ऋग्वैदिक काल में परिवार के मुखिया को क्या कहा जाता था? पूर्व, स्पर्श, कुल्लप या बृहस्पति। तो क्या कहा गया? कुल्लप। परिवार के मुखिया को कुल, कुल परिवार होता है, कुल्लप कहते थे। परिवार के मुखिया को कुल्लप कहा जाता था। जैसे पूर्व जो था दुर्गपति, स्पर्श गुप्तचर, प्रसन्न विनाक न्यायाधीश होता था और बृहस्पति गोचर भूमि के अधिकारी। ये ब्राज नहीं, इसका नाम कभी कभी वाजपति भी आ सकता है, ध्यान से पढ़िएगा। इसके दो तरह के नाम हो सकते हैं। वाजपति, वाजपति जो था गोचर भूमि का अधिकारी को वाजपति कहा जाता था, ध्यान दे। ये बृहस्पति भी हो सकता है क्योंकि वैदिक साहित्य से लिए गए शब्द हैं तो ट्रांसलेट होते इसमें थोड़ा बहुत इनमें परिवर्तन देखने को मिल सकता है। तो ये वाजपति भी हो सकता है, वाजपति बोलते हैं गोचर भूमि का अधिकारी, ये बात आप ध्यान में रखें। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वेद ने पूरा बेता किसे कहा गया? दुर्ग के रक्षा अधिकारी, कोषाध्यक्ष, नगरों पर विजय पाने वाला, सेना को नियंत्रित करना वा, करने वाला। सो नगरों पर विजय प्राप्त करने वाले को पूरा बेता कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं। ऋग्वैदिक काल में राजा का पद आनुवंशिक होता था। राजा गोपा को काबिले का संरक्षक या गोपा जनस्य कहा गया। मैं ऋग्वेद की बात कर रहा हूँ। ऋग्वैदिक काल में लोग जो थे वो घुमंतु जीवन जिया करते थे। पशुपालन उनका प्रमुख व्यवसाय हुआ करता था। जो उसमें का जो राजा था वो कबीले का प्रधान हुआ करता था। कबीला, कबीले में एक समूह है जो घुमंतु लोग घूमते हैं ना, जैसे पंद्रह बीस पचास लोग जो हुआ करते थे वो एक साथ में घुमा करते थे, उनके प्रधान को राजा कहते थे। लेकिन जैसे ऋग्वैदिक काल में हम आगे आते हैं तो ये कबीले जो है राज्य का रूप धारण करने लग जाते हैं और राज जो जो उनका प्रधान होता था वो राजा बन जाता है। क्या बन जाता है? राजा बन जाता है। और ऋग, उत्तर ऋग्वैदिक काल में राजा ने राज्य अभिषेक करना और यज्ञ करना शुरू कर दिया था। राज्याभिषेक होने लग गया था। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी विशेषता ऋग्वैदिक काल की नहीं है? मातृसत्तात्मक, दास प्रथा, संयुक्त परिवार या पितृसत्तात्मक है? तो मातृसत्तात्मक, ऋग्वैदिक काल मातृसत्तात्मक नहीं होता था। धार्मिक अनुष्ठानों में नारियों को भाग लेने का अधिकार था। ऋग्वैदिक काल में बाल विवाह, सती प्रथा, पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं होता था। मतलब पर्दा प्रथा ये बिल्कुल भी कुप्रथा नहीं हुआ करती थी। आगे बढ़ते हैं।
वैदिक साहित्य में अमाजू किसे कहा जाता था? अमाजू, अमाजू कौन था उस समय? ऋग्वैदिक साहित्य की बात की जा रही है तो देखते हैं, विवाहिता को, विधवा को, आजीवन अविवाहिता को या विधुर को। सो एज आजीवन अविवाहिता को अमाजू कहा जाता था। स्त्रियों को संपत्ति और राजनीतिक अधिकार नहीं थे। स्त्रियों को यज्ञ में भाग लेने का अधिकार था लेकिन संपत्ति में अधिकार नहीं था। ऋग्वैदिक काल में राजा की सबसे छोटी इकाई क्या थी राज्य की? विष, जन, ग्राम या खंड, किस कौन सी थी? तो ग्राम सबसे छोटी इकाई थी। कुल, ग्राम है ना, विष, जन या राजन, इस तरह से है ना। तो विष के प्रधान को विषपति कहते थे, जन के प्रधान को राजन कहा जाता था, ग्राम के प्रधान को ग्रामिक कहा जाता था। देखते हैं, ग्राम के मुख्य को ग्रामीणी या ग्रामिक कहा जाता था, विष के मुख्य को विषपति कहा जाता था और जन के मुख्य को राजन कहा जाता था। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यस, यदि आपको मेरे क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स से फॉलो करवाएं। मैं आपको जानकारी के तौर पर बता दूं कि मेरे इस चैनल पर इसी तरह की संपूर्ण हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, साइको की आपको वीडियो के क्वेश्चन की सीरीज मिलेगी। ये क्वेश्चन विभिन्न तरह के एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन हैं जो आपको आपकी तैयारी की फर्क और आपको ये अनुभव करवाने में सहायक होते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन किस लेवल के, किस स्तर के पूछे जाते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thanks for watching, have a nice day.